हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अभय कुमार शुक्ला आप सभी का अपना चैनल studentfever में स्वागत करता हूं। और आज आप सभी से एक बात किया जाएगा एक नए टॉपिक और जो कि अभी उन सभी भाइयों के लिए इम्पोर्टेंट है जो कि किसी न किसी परीक्षा में पास किए और जॉब न्यू रिक्रूटमेंट उनका हुआ है। जैसे कि वो हो सकता है कि इंडियन railway में हो या आपको दूसरे डिपार्टमेंट भी हो सकता है, एसएससी के थ्रू गए हों जीडी के तहत, या और भी बहुत सारे एग्जाम दिए, बैंक दिए, जो भी। तो इसमें एक स्टेज होता है जो कि police verification, और यह एक बहुत इम्पोर्टेंट हो जाता है और ज़रूरी भी है, क्योंकि इसमें क्या है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सहमे रहते हैं इस मैटर को लेकर के कि police verification होगा तो क्या होगा। तो आइए आज उसी के रिगार्डिंग पूरा विस्तृत बात किया जाएगा, जिसमें बहुत सारे ऐसे भी पार्ट मैं आपको बताऊंगा जो कि आप सुन के लगिएगा कि तो पूरे वीडियो में आप बने रहिए। और सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों से शेयर जरूर कीजिए। हाँ, और इस वीडियो के लिए शेयर के लिए मैं स्पेशल भी बोलूँगा उन सभी दोस्तों से शेयर करें ताकि कोई इसका इसके माने शिकार ना हो कि ताकि वो गलत पैसा कहीं ना दे दे। इसके रिगार्डिंग भी मैं कुछ बताऊँगा इसमें। तो देखिए police verification, इसमें क्या है कि आप जहाँ भी है, जो भी आपका स्टेट है, या जैसे आप बिहार से हो या उत्तर प्रदेश या बंगाल, जहाँ से भी हो, तो आपके डिस्ट्रिक्ट में जो है आपके लिए एक लेटर जाता है एसपी ऑफिस में, और वहाँ से आपके नियरेस्ट जो थाना होगा वहाँ पे जाएगा और उस थाना से आपका verification होगा। एसपी ऑफिस के थ्रू ही आता है, तो मानिए कि वो एसपी ऑफिस के थ्रू ही वहाँ से वेरीफाई होगा। तो वहाँ पे आपको नियरेस्ट जो थाना है वो आपको कॉल करेगा, या वहाँ के जो आपके जो लोकेलिटी में एक सबसे जो लोअर रैंक रैंक ऑफिसर नहीं बोल सकते उनको, जैसे कि सबसे लोअर रैंक का जो वहाँ पे स्टाफ होंगे, जिसको हम लोग बोलते हैं, हमारे यहाँ उसको क्या बोला जाता है, चौकीदार। तो वो क्या है आपको इन्फॉर्म करेगा कि आपके नाम से कोई लेटर आया है, या तो आप थाना आइए। लेकिन वास्तव में देखा जाए तो यह उनका ड्यूटी रहता है जो कि वेरीफाई करना, वो खुद आपके घर आएंगे या आपके लोकेलिटी में आकर के और आपके रिगार्डिंग जानेंगे कि क्या आपके ऊपर किसी प्रकार का केस वगैरह तो नहीं है, आप सब तरीका से सही हैं। तो ये इसी वे में एक verification होता है। इसी को कहीं कहीं क्या बना दिया जाता है कि आपको बुलाया जाएगा थाना। अब देखिए इसमें दो तीन चीज़ होती है। अगर आपके नाम पे verification आ रहा है तो जनरली आदमी का यह सोच होता है, जैसे कि सबको एक ऐसे फैमिली से ही बिलोंग कर रहा है, अगर वो गवर्नमेंट सर्विस के लिए प्रिपरेशन कर रहा है तो, तो एक मिडिल क्लास है, तो अगर वहाँ पे पुलिस नाम सुनने के बाद ही लगता है कि अरे यार क्या हो गया, थाना पे क्यों बुला दिया, हमने तो किसी प्रकार का कुछ किया भी नहीं। तो इसमें होता क्या है कि अगर police verification आ रहा है तो आपसे ज़्यादा टेंशन आपके पड़ोसी वाले को हुआ, क्या बात है उसके घर आज पुलिस आई थी कि कुछ तो होने वाला है, कुछ तो ऐसे। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा पुलिस आपके किसी गलत कारण से ही आए, कभी आपके अच्छे काम के लिए भी पुलिस आपके यहाँ आ सकती है। वो है police verification during government service examination, इसमें आपके पास वो वेरीफाई करने के लिए आती है।
इस केस में अगर आप या तो थाना जाइए, नहीं तो वो खुद अपने आप वेरीफाई करेंगे। वहाँ जाना है, वहाँ आपसे जैसे कि मेरा सिक्स मंथ के बाद इस जो नए सर्विस को जब मैं ज्वाइन किया तो इसमें अभी सिक्स मंथ हो गए लगभग और टू मंथ उधर अप्रॉक्स एट मंथ के बाद मेरा verification का काम शुरू हुआ। तो अभी कुछ दिन पहले, एक दो रोज़ पहले आए और बोले कि आप थाना आइए, थाना मिलना है। तो चौकीदार साहब आकर बोले कि आपके लड़का को बुलाया गया है। तो हम तो वहाँ थे नहीं, पिताश्री मिलेंगे, उनका तो काम है वेरीफाई करना, तो वहाँ से वेरीफाई किए। उसके बाद से अब क्या होता है, तो वहीं थाना गए तो थोड़ा सा तो कुछ, तो इसमें क्या है, कुछ लोग इस हमको कंटिन्यू भी हमको ही फ़ोन किए कि क्या भैया इसमें क्या होगा, आपको कुछ फ़ी वगैरह भी देना होगा क्या, कुछ पेमेंट करना होगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, उनका verification का काम है, उसमें आपको कहीं कुछ नहीं देना है। उनका ड्यूटी है वो आकर के खुद ही वेरीफाई करे, तो कभी-कभी आपको बुला भी लेते हैं, दोनों वैसे करेंगे जैसे भी करते हैं, तो वैसे verification होगा। हाँ, वहाँ पे अब क्या होता है कि अगर आप देखिए, आपसे बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, आप अगर एक गवर्नमेंट सर्विस करते हो तो आपसे बहुत लोग की आशाएं जुड़ी है, तो सब लोग चाहता है कि अच्छा ठीक है, अब तो तुम सरकारी हो गया तो कुछ मिठाई पानी उनी खिलाओ, तो इसके लिए आपसे कुछ दान दक्षिणा ले सकते हैं कि हाँ चलिए मिठाई उठाई खिलाइए, तो उतना चलता है। किसी को भी आप खुशी से, अगर आपको खुशी हुई है तो आप दूसरे को कुछ दे रहे हो, कुछ सेवा कर रहे हो, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप मिठाई खिलाइए। लेकिन हाँ, वो जो पेमेंट वाला सिस्टम है या फोर्सफुली कि इतना रुपया आपको ये करना है, ये सब ना करें प्लीज़, और इससे डरे नहीं। सबसे बड़ी बात ये कि ऐसा नहीं कि verification है तो बहुत सारा, जब हम अगर सही हैं, हम किसी प्रकार का गलत नहीं किए हैं, तो फिर डरने की क्या बात है, और इससे लेकर के कोई टेंशन नहीं करें। हाँ, सभी का आएगा, और बहुत लोग ऐसे हैं जिनका भी वेरीफाई नहीं हुआ है, verification नहीं हुआ है। हमारे बैच के बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनका verification बहुत पहले भी हो गया, कुछ का लेट से हुआ। तो डिपेंड करता है कि आपके कागज़ आपके डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में कब तक जा रहा है, आपके ज़िला में एसपी ऑफिस तक कब तक जा रहा है, और वहाँ से फिर आपके थाना तक कब तक जा रहा है, और वहाँ से verification के लिए कब आपके घर वो नोटिफिकेशन आ रहा है। आएगा तो ज़रूर, इसमें ऐसा नहीं है कि नहीं आएगा, तो सभी किसी का आएगा, थोड़ा सा लेट हो सकता है किसी का, किसी का पहले। तो अगर आपके कलीग्स में क्या है कि अगर किसी का पहले हो गया, किसी का लेट से हुआ, तो ऐसा नहीं सोचना है। हमसे पहले भी दो चार दोस्त का यहाँ पे हो चुका था जिसको मैं जानता था, लेकिन फिर भी हम तो समझ रहे थे कि ऐसा नहीं, वो तो आएगा ही, एक ना एक दिन आके चेक करता है, तो इसलिए इसको ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। और आप नॉर्मल जाइए वहाँ पे, अगर अभी तो रहिएगा नहीं, फैमिली को बोलिए कि अगर फादर हैं तो उनको जाने के लिए जाके उसे अटेंड करेंगे थाना में जो भी बोल रहा है, फिर चाय पानी पिलाइए, खिलाइए पिलाइए। लेकिन ये सब कोई स्पेशली इसके लिए फ़ी नहीं है या कुछ ऐसा कुछ नहीं है, तो ऐसा ना करें और सब कुछ सतर्क रहें। चलिए आगे नेक्स्ट वीडियो में आप सभी से मिलेंगे एक नए अपडेट के साथ। प्रयास कर रहा हूँ कि कुछ नया अपडेट करता रहूँ हरदम, लेकिन समय का अभाव में उस तरह से कंटिन्यू रेगुलर समय नहीं मिल रहा है, जिससे कि थोड़ा सा अपडेट नहीं हो पा रहा है, लेकिन फिर भी मेरा प्रयास जारी रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें चैनल को, और वीडियो अच्छा लगे तो इसे दूसरे से शेयर जरूर करें। ओके, thank you, जय हिंद, जय भारत।